अध्याय चार भारत की नदियां एवं अपवाह प्रणाली नदियों का उद्गम परवती शेत्रों, उंचे स्थानों, जील, जरने या हिमनद, ग्लेशियर से होता है जब वर्षा होती है तो जल का कुछ भाग भूमी में समा जाता है अधिकांश जल प्रित्वी की सतह पर छोटी छोटी धाराओं के रूप में बहने लगता है आपने देखा होगा कि नदियां धरातलिय धाल के अनुरूप उंचे भू भाग से नीचे की ओर बहती है प्रारम्ह में नदी की धारा पतली होती है लेकिन जैसे जैसे अन्य सहायक नदियां मुख्य नदी से मिलती है नदी में जल की मात्रा बढ़ती जाती है एवं नदी चौडी होती जाती है धरातल पर बहने के अतिरिक्त वर्षा का कुछ पानी भूमी के अंदर रिसकर अंदर ही अंदर बहता रहता है वहीं भूमी गजल जल श्रोतों के रूप में प्रिथ्वी की सतह पर नजर आता है प्राय परवतिय स्थानों से अधिकतर नदियों का उदगम होता है जहां से नदी निकलती है उसे नदी का उदगम और जहां नदी का अंत होता है उसे नदी का मुहाना माउथ कहते है